तो दोस्तों video में हम लोग आगे बढ़े और मैं आपको लाइव SBI credit card बना के बताऊं, उसके पहले यहाँ पे आप एक प्रूफ देख सकते हैं। दोस्तों अभी की डेट में हमारा ये क्रेडिट कार्ड अप्रूव हो चुका है। आप भी दोस्तों घर बैठे अपना एसबीआई कार्ड इजीली बना सकते हैं। दोस्तों ये जो क्रेडिट कार्ड मुझे मिला है ये सिबिल के बेस पे मिला है। तो अगर आपका सिबिल स्कोर भी अराउंड सात सौ के समथिंग है, ये वाला कार्ड आपको इजिली मिल जाएगा और इस कार्ड को आप घर बैठे इजिली बना सकते हैं। दोस्तों अगर हम लोग एसबीआई के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे हमें साठ से भी ज्यादा क्रेडिट कार्ड देखने को मिल जाएंगे। बट हर एक क्रेडिट कार्ड का अलग काम करने का तरीका होता है और हर पर्सन की प्रोफाइल के हिसाब से हर एक क्रेडिट कार्ड की डिफरेंट नीड होती है। अगर आप एक बिगनर्स है और आप अपने लिए क्रेडिट कार्ड बनाना चाह रहे हैं तो एसबीआई के जो पर्टिकुलर तीन क्रेडिट कार्ड आते हैं वो क्रेडिट कार्ड इंडस्ट्री के अंदर सबसे ज्यादा चलते हैं और भाई आप और मेरे जैसे लोगों के लिए इंडस्ट्री के अंदर ये सबसे बेस्ट क्रेडिट कार्ड है। अगर आप अमेज़न और फ्लिपकार्ट जैसी बड़ी ऑनलाइन वेबसाइट के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे भी आपको एसबीआई ज्यादातर ऑफर देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आपके पास भी एसबीआई का क्रेडिट कार्ड है तो यहाँ पे जो भी ऑफर चल रहे हैं आप उनका इजिली बेनिफिट ले पाएंगे। अभी दोस्तों जो इंडस्ट्री के अंदर सबसे ज्यादा एसबीआई के क्रेडिट कार्ड यूज होते हैं उनके नाम आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें से दोस्तों जो स्टार्टिंग के दो क्रेडिट कार्ड है, सिंपली सेव क्रेडिट कार्ड और सिंपली क्लिक क्रेडिट कार्ड, ये जनरली लोगों को मिल जाते हैं। बट इसमें से जो एसबीआई का कैशबैक क्रेडिट कार्ड आता है ये आपको आसानी से नहीं मिलेगा। बट अगर आप इस कार्ड को लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे स्ट्रेटजी के साथ जाना होगा। आपको एसबीआई के स्टार्टिंग लेवल के जो बिगनर क्रेडिट कार्ड होते हैं उनके साथ जाना होगा। Then यहाँ पे आपको इनको यूज करना है, then time to time उसका रीपेमेंट्स करना है। Then SBI को यहाँ पे जब ट्रस्ट हो जाएगा तो एसबीआई कैशबैक क्रेडिट कार्ड भी आपको इजीली मिल जाएगा। अगर हम लोग यहाँ पे इन क्रेडिट कार्ड के चार्जेस देखें तो आप यहाँ पे उनके चार्जेस देख सकते हैं। इसके साथ ही इन क्रेडिट कार्ड के आप यहाँ पे बेनिफिट भी देख सकते हैं। अगर आप इन क्रेडिट कार्ड को बनाना चाहते हैं तो जो आपकी नीड होगी, आपकी शॉपिंग जिस टाइप की होगी, उस हिसाब से आपको यहाँ पे अपना क्रेडिट कार्ड चुनना होगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और जिस क्रेडिट कार्ड का मुझे अप्रूवल मिला उसको मैं आपको लाइव बना के बता देता हूँ कैसे आपको प्रोसेस करनी होती है और किस तरीके से क्रेडिट कार्ड आपको मिलेगा, then कितने दिन में आपके घर के ऊपर डिलीवर कर दिया जाएगा। तो अगर आप एसबीआई का क्रेडिट कार्ड बनाना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके ऊपर क्लिक करके आप इजीली इस क्रेडिट कार्ड को बना सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं आप एसबीआई बैंक के अंदर अपना क्रेडिट कार्ड कैसे अप्लाई करेंगे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम लोग एसबीआई कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ चुके हैं। यहाँ पे आपको पेज को नीचे स्क्रॉल करना है, तो जिस भी कार्ड की आपको नीड हो उस कार्ड को आपको यहाँ पे चूज करना है। तो यहाँ पे देखिए मैं सिंपल क्लिक के ऊपर क्लिक करूंगा और हम इसी कार्ड के लिए अप्लाई करने वाले हैं। तो मैं सिंपल सा इसके ऊपर क्लिक करूंगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन है स्टार्ट अप्लाई जर्नी, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे देखिए आपको तीन स्टेप करनी होगी, ये कार्ड आपको मिल जाएगा। यहाँ पे फर्स्ट के अंदर आप अपनी पर्सनल डिटेल्स भरेंगे, इसके बाद अपनी प्रोफेशनल डिटेल्स भरेंगे, यानी आप कहाँ काम करते हैं, आपकी इनकम क्या होती है। इसके बाद आपको अपनी केवाईसी करनी होगी, then ये कार्ड आपको मिल जाएगा। तो सिंपल सा इस एरो के ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम भरेंगे और यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर देना है, यहाँ पे एक चेक बॉक्स लगा देना है। नीचे एक ऑप्शन से कंटिन्यू, आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे।
जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे भरेंगे, then confirm OTP के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप कंफर्म ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको कुछ देर वेट करना है। यहाँ पे आपको अपनी सिटी का नाम देना है। कंफर्म सिटी के ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंफर्म सिटी के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आप अपना पिन नंबर भरेंगे, यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ भरेंगे। सभी डिटेल्स भरने के बाद अगेन आप कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे अपनी मदर का नाम भरेंगे, यहाँ पे अपना ईमेल आईडी भरेंगे। जैसे ही आप अपनी डिटेल्स भरेंगे यहाँ पे देखिए कंटिन्यू टू स्टेप टू, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे कुछ देर प्रोसेस होगा। जैसे ही आप कंटिन्यू टू स्टेप टू के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स देनी होगी। तो अगर आप एक सैलरी पर्सन से तो पहले वाले पे, अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉय से तो दूसरे वाले पे, अगर आप रिटायर्ड पर्सन से तो आप तीसरे वाले के ऊपर क्लिक करेंगे। तो मैं जिनका क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर रहा हूँ वो सेल्फ एम्प्लॉय है, तो हम सेल्फ एम्प्लॉयज के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन से आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपनी कंपनी का नाम देना होगा और आप किस पोस्ट के ऊपर है वो यहाँ पे आपको बताना होगा। सभी डिटेल्स भरने के बाद यहाँ पे देखिए आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो जहां से आप वर्क करते हैं वो वाला एड्रेस भरेंगे, पिन कोड भरेंगे, सिटी भरेंगे, स्टेट भरेंगे और कंटिन्यू टू स्टेप थ्री के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे आप सभी डिटेल्स भर देंगे यहाँ पे देखिए कंटिन्यू स्टेप थ्री का ऑप्शन आएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको अपना डिजी लॉकर वेरीफाई कराना होगा। यहाँ पे आप अपना आधार नंबर भरेंगे, ये वाला कैप्चा यहाँ पे भरेंगे। सभी डिटेल्स भरने के बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा, उसको यहाँ पे भरेंगे। Then फिर से कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको अपना पिन देना होगा। पिन भरने के बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जो भी परमिशन आएगी आप उसको अलाउ करेंगे। जैसे आप अलाउ करेंगे आपके आधार कार्ड के ऊपर जो भी एड्रेस रहेगा वो यहाँ पे आपको ये शो करेगा। आप उसके ऊपर एक चेकबॉक्स लगाएंगे। नीचे एक ऑप्शन से कंटिन्यू एंड कंफर्म, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे।
जैसे ही आप कंटिन्यू एंड कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे अभी आपके लिए जो भी कार्ड ऑफर रहेगा वो यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। तो हमारे केस में आप देख सकते हैं हमारा कार्ड यहाँ पे अप्रूव हो चुका है। आप यहाँ पे हमारा लिमिट देख सकते हैं। कार्ड का जो एनुअल फी रहेगा वो फोर नाइन नाइन प्लस अठारह परसेंट जी एस टी। अगर आप इसको रिन्यूअल कराएंगे तो फोर नाइन नाइन प्लस टैक्सेस देने पड़ेंगे, यानी अठारह परसेंट आपको यहाँ पे जीएसटी देना होगा। इसके साथ ही इस कार्ड का एक्सपेंडिंग अमाउंट है, अगर आप उसको फुलफिल कर पाते तो जो आपका रिन्यूअल फी रहेगा वो उस केस में यहाँ पे विव अप कर दिया जाएगा। तो चलिए हम लोग video में आगे बढ़ते हैं और अगला स्टेप यहाँ पे समझ लेते हैं। अगले स्टेप की बात करें तो यहाँ पे दो पार्ट के अंदर हमें पेमेंट करनी होगी। पहला पार्ट जो रहेगा वो हमारे अकाउंट के अंदर पैसा ट्रांसफर किया जाएगा। Then second part के अंदर क्या होगा, हमें कंपनी को ये वाला अमाउंट जो है वापस करना होगा। तो ये दो स्टेप यहाँ पे करनी होगी। तो यहाँ पे देखिए पार्ट वन के लिए यहाँ पे देखिए स्टार्ट पार्ट वन, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आप अपनी बैंक का नाम भरेंगे, यहाँ पे अकाउंट नंबर भरेंगे, अकाउंट नंबर कंफर्म करेंगे, यहाँ पे एएफसी कोड भरेंगे। नीचे एक ऑप्शन से इनेबल हो जाएगा कंटिन्यू पार्ट टू, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अभी आपके बैंक अकाउंट में SBI
कार्ड की तरफ से एक रुपये क्रेडिट किया जाएगा। जैसे ही आपके अकाउंट के अंदर एक रुपये क्रेडिट होगा, अभी आपको अपनी तरफ से एक रुपये इनको वापस करना होगा। तो नीचे का ऑप्शन है कंटिन्यू टू पे, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको पेमेंट करने के लिए दो ऑप्शन आएंगे। आप नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं, यूपीआई से भी कर सकते हैं। तो हम यूपीआई के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यूपीआई के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना यूपीआई एड्रेस भरना होगा। नीचे का ऑप्शन है मेक पेमेंट, आप मेक पेमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप मेक पेमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो जिस भी वॉलेट से आप पेमेंट करना चाह रहे हैं आप उसके अंदर आ जाएंगे। तो अभी हम लोग फोन पे से पेमेंट करेंगे। यहाँ पे आप पे के ऊपर क्लिक करेंगे, देन अपना यूपीआई पिन सबमिट करेंगे, देन यहाँ पे आपका जो है पेमेंट कंफर्म हो जाएगा। जैसे ही आपका पेमेंट यहाँ पे कंफर्म होगा तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो करेगा, यानी पेमेंट आपका सक्सेसफुली यहाँ पे कंफर्म हो चुका है। जैसे ही आपका पेमेंट कंफर्म हो जाएगा तो यहाँ पे अगेन आपको ये आपके कार्ड के डिटेल्स शो करेगा। तो आपको यहाँ पे सारी चीजें अच्छे से चेक कर लेनी। पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे, देन अगेन आप यहाँ पे आगे बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का जो आपका कार्ड वगैरह है उसकी डिटेल्स आ जाएगी, आपका नाम वगैरह आ जाएगा, यानी यहाँ पे आपका जो है वर्चुअल कार्ड जनरेट हो जाएगा। अभी आप इस कार्ड को यूज करना चाह रहे हैं तो एक्टिवेट कार्ड यूजर्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप एक्टिवेट कार्ड यूजर्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, domestic online transaction, domestic mobile and pay transaction. यहाँ पे अगर आप डोमेस्टिक ट्रांजेक्शन को इनेबल करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप अपनी कंट्री के अंदर शॉपिंग कर पाएंगे। अगर आप किसी फॉरेन कंट्री के अंदर शॉपिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एसबीआई का जो एप्लीकेशन रहेगा क्रेडिट कार्ड का, उसके अंदर जाके सारी चीजें मैनुअली कंट्रोल करनी होगी। जैसे ही आप अपना डोमेस्टिक वगैरह सेट कर लेंगे तो आपको कुछ लास्ट में इस तरीके का ये शो कर देगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप SBI credit card का कोई सा भी क्रेडिट कार्ड बना सकते हैं। मुझे लगता है SBI credit card कैसे बनाते हैं इससे रिलेटेड सभी जानकारी आपको मिल गई होगी। फिर भी अगर आपको कुछ चीजें नहीं समझ आ रही तो इस video के नीचे कमेंट करिएगा, मैं कोशिश करूंगा चैनल में रिप्लाई देने की। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए video में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।